Hello friends, welcome to my channel, I am Saloni, I am going to do a video जैसे आपने हमारी पुरानी वीडियो में देखा कि हम लोग जे अस्टिले से भारत आये हुए है तो आज जो आप बापिस जा रहे हैं तो भारत से उस्टिले जा रहे हैं तो तो रहे हम लोग पर्थ में रहते हैं तो घर प्लाइट है, वह ड़ी से पर्थ की फलाइट है तो मैंने सूचा कि ठीक है जोकि मुझे अपनी पिछली वीडियो में आपको ऑस्टिले से इंडिया के ट्रिप शेयर क्या था तो मैंने सुचा कि ठीक है अब भारत से उस्टले कैसे जाते हैं वह भी मैं आपके साथ शेयर कर देती हूं और क्या-क्या स्टैप्स होते हैं वह भी ट्राइ करूं कि आपको एक स्प्लीन करने की तो बैठ गये हैं कार के अंदर अब जाने हैं एपोर्ट तो डेली एपोर्ट के टर्मिनल 3 हम लोग पहुचने वाले हैं आगे एपोर्ट तो अभी हम पहुच गए हैं डेली के इंद्रा गांधी इंटरेशन एपोर्ट पर बस सभी में गेट के सामने खड़े हुए हैं तो बहुच गए हैं एपोर्ट के में गेट पर और लाइन में लग गए हैं तो यहां पर आपका ट्रेवल डॉकुमेंट और आईडी चेक होगा तो यहां पर जो सेक्योर्टी फोर्स के स्टाफ हैं उनको हम अपना पास्पोर्ट दिखा देंगे और साथ ही में ट्रेवल डॉकुमेंट मतलब जो डेली से पर्टे के हमारे टिकेट है वह हम इनको दिखा देंगे उदर सामने हमारा आईडी पेरिक्शन हो गया है में गेट पर अभी हम एपोर्ट के अंदर आ गए हैं तो एपोर्ट के अंदर आने के बाद आप नोटिस करेंगे कि यहां पर एक स्क्रीन लगी हुई है जिस पर फ्लाइट की इंफर्मिशन दे रखी है तो आप सामने चेक इंफर्मिशन में दे रखी है तो चेक इंफर्मिशन ना मतलब उसकी रो बता रही है कि वह कौन सी रो में है जैसे आप आपर देख सकते हैं एपोर्ट पर काफी सारी रोज बनी हुई है जैसे मेरे सामना भी आप देख पा रहे हैं उस पर लिखा हुआ है और पीशे पर देखेंगा तो एक और रो बनी हुई है जी एच वह है तो ऐसे ही एपोर्ट पर काफी सारी रोज बनी हुई है तो काफी हल्प करता है यह स्पेशली जो फर्स टाइम ट्रैवल कर रहे है और एपोर्ट के शुरू में ही ना यह यहां पर मनी एक्शेंज के काउंटर बन सकते हैं जैसे भारत में तो रूपए चलता है ओर ओस्टलिय में आपने और यह करसी चलती है और मालीजे अगर आप भारत से ऐस्टलिया पहली बार जा रहे हैं और आपके पास जो यह औस पैसी कि करशी हुआ पर आप लाइन में लग गये अब जाते हैं चेक इन करते किफार करते हैं घर तो यहां पर आपको बस पास्पोर्ट दिखाना है तो जो एर्लाइन स्ताफ है आपका पास्पोर्त न्वर देखें उसके जो भी टिक इत है pops को चेक कर लेंगे उसको verify कर लेंगे और फिर उसके बाद वो आपको boarding pass issue कर देंगे और जो भी आपका baggage है बतलब जो भी आपका समान है briefcase वगारा वो सब यहां पर जमा हो जाएगा और सीध है आपको मिलेगा पर्थ में जाके वैसे तो जो हमारी flight है डेली से पर्थ की वो वाय को मिलेगा पर्थ में जाके और जैसे कि आप सामने देखी रहे हैं कि जो airline staff है वो हमको boarding pass issue कर रहे हैं और साथ ही में उसमें जो highlight कर रहे हैं पतला आपका gate number कौन सा है आपका seat number कौन सा है वो सब हमको एक बार confirm करा रहे हैं और बाकी जैसे मैंने भी बताया ना कि हमारी जो flight ह है वो डेली से पहले Singapore जाएगी और उसके बास Singapore से पर्थ कले जाएगी तो अगर आप दो flight में बैठने वाले हैं तो आपको जो है दो boarding pass issue होंगे तो यहां पर जो है airline staff हमको दो boarding pass issue करते हैं तो उन boarding pass पर लिखा होता है कि एक boarding pass जो है डेली से Singapore के लिए यूज होगा और जो बोर्डिंग पास है वो Singapore से पर्थ कले यूज होगा तो इस तरह दो बोर्डिंग पास मिल जाते हैं और दो नहीं बोर्डिंग पास को आपको समाल के रखना है दो नहीं important है उसके बिना आपको flight में नहीं बैठने देंगे तो उसका ध्याने किएगा तो finally हमारा जो है चेक- तो बैग हो गया या मतलब जो भी सवान अपने साथ carry on करने वाले flight में तो वह सब हम अब उसको लेकर चल रहें अपने साथ तो तो चेक-इन लगरा हो गया है अभी हम जाते हैं immigration की तुरफ तो चेक-इन करने के बाद जो second step आता वो आता है immigration का तो जब आप एक country से दूसरी country में जाते हैं तो आपको जो है immigration process से गोत्रों करना पड़ता है बाकिया आप देख सकते हैं काफी लंबी लाइन लगे हुए है यहां पर immigration के लिए तो हम लोग ने नॉर्मल लाइन में लगने के लिए जा रहे थे कि जो लंबी लाइन है कि चलो लग जाते हम भी जब नंबर आएगा देखा जाएगा बट बीच में हमको एक security guard ने रोक लिया और नोंने देखा कि हमारे पा सकते हैं तो वहां पर comparison देखेंगा तो लाइन चोड़ी छोटी होती है तो यह देखके काफी खुशी मिली आस तो नई तो बच्चों के साथ लंबी लाइन में कई बार परशानी हो जाती है तो यह सामने है immigration counter तो यहां पर जो immigration officer है वो हमारे सारे travel documents चेक करेंगे तो travel documents में आता है हमारा passport, boarding pass, ticket आपका और तीसरा है valid visa मतलब visa valid है या नहीं है तो जब तीनों चीज पूरे अच्छी से check हो जाती है verify कर लेते हैं उसके बाद immigration officer है वो boarding pass पर और साथ ही में passport पर दोनों पर एक stamp लगा रहते हैं उस stamp को हम बोलते हैं departed stamp तो लाल रंग के stamp होती है वो जो ह हमारे passport और boarding pass पर लग जाती है सारे documents verify होने पर तो हमारा immigration clear हो गया है अब जारा हम security check के लिए तो हाँ पर भी हमारा समान है मतलब carry on समास मतलब laptop वगरा mobile वगरा और bags भी छोटे मुटे जो bags है वो सब यहां पर check होंगे सारे scan होंगे और साथ ही में हमारा भी security check करेंगे तो यहां पर भी जब आपका proper अच्छी से सारा समान scan हो जाता है और जब हमारा खुद का security check हो जाता है वो boarding pass पर एक stamp मार देते ह है तो वह security check की stamp होती है तो इस तरह से हमारे boarding pass पर दो stamp लग जाती है और passport पर एक stamp लग जाती है और वहीं मैं अगर अपने पर्त की बात करूं वहां पर जो है सिर्फ passport पर stamp लगती है जब आप international travel करते है बोर्डिंग pass पर कोई stamp नहीं लगती है तो यह एक अंतरह जो मैंने है तो फानली हमारा जो है immigration और security check पुरा अच्छे से हो गया है और इसके बाद जो है यह आता है डेली duty-free area तो यहां पर जो है काफितरी shops हैं आपको कुछ भी gifts वरा लेना है यह जहां पर जा रहे हैं तो समाह लेना है तो यहां से लेक सकते हैं और यह जो समाहने पूरा टेक्स परी होता है तो यहां पर काफितरी shops बनी हुई है अभी हम जाएंगे gate की तरफ जो हमारा gate है flight का जहां से हम बोर्ड करने वाले है तो अभी हम लोग पोहुच गए अपने gate के पास और यहां पर जो है यह जूटी फ्री shops जो है यहां पर खतम हो जाती है और इसके बाद यहां पर लाइन से काफि सेरे gates बने हुए है तो gates मतलब जहां से आप flight में बोर्ड करते हैं तो जैसी आप देखी रहे हैं कि बोर्डिंग यहां पर आगे शुरू हो गई है हमारे gate नंबर पर तो जो पैसेंजर्स है वह लाइन में लगे हुए हैं और एक एक करके जो है यहां के एरलाइन के स्टाफ है वह सब के डॉकुमेंट्स चेक कर रहे हैं तो यहां पर पास्पोर्ट और बोर्डिंग पास्ट चेक होता है तो जब आपका पास्पोर्ट और बोर्डिंग पास्ट चेक हो जाता है तो फिर आप जो है अंदर जा सकते हैं और फ्लाइट में बोर्ड कर सकते हैं तो gate पर हमने जलो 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 आम्स बिठा अगा मा पीलो ह्टा देगे फिलो आपका ब्लांकेट है आपका आप पिसहों के बैट जाए ठैगे शाबाश के या आप इसे माई लिफ़ाँ इस नाइ खाली और नाइ पफे प्रनों तो फ्लाइट भी जो है टेक आफ कर गी है डेली से फ्लाइट के टेक आफ करने के कुछ दिर बाद ही जो है एरलाइन की जो स्टाफ मेंबर्स हैं वो खाना वगारा सर्फ कर रहे हैं तो सबसेले जो खाना है वह सानवे का खाना अया तो उसका गिण्स मील था इसमें बच्चो की जो भी मनपसंद की चीजें होती हैं ऐसमें कुछ आइटमिश एहे और बाकी उसके बास हमारे खाना है तो हमारे खाने होः राजमा चावल और परीर की सबजीह और इसके लावग जो है मैंने एपल जूस भी ले लिया था तो यही सब खाना है तो फिर खाना अपने अच्छे से एंजॉय किया और थोड़ी देर बाद जो है सानमी सो गई थी तो जैसिक मैंने बताया कि हमारी जो फ्लाइट है वो अभी डेली से सिंगपूर जा रही है तो डेली से सिंगपूर को ट्रैवल है लगवा पोने छे घंटे के ट्रैवल है और आगे आप मैं देखी सकते हैं कि जो फ्लाइट हमारी सिंगपूर पहुचने वाली है और वहापर जो भी सिंगपूर को टाइम है वो दिखा रहा है पांच बच के तरह पन मिनट सुबह के सिंगपूर ऊ cachet के बिखा ट्रैवल हम लोग सिंगपूर एर्पोर में लेंड कर गये हैं और सिंगपूर आर्पोर को चांगी आरपोर की नम से पहीं जाना जाता है आप ऑश कुछ लोग औरनी जानते भी होंगे तो अभी हमारी जो नेक्स फ्लाइट है जो सिंगपूर से पर्थ के लिए है तो वो अभी लगबग 3-3.5 गंटे बाद है तो अभी हम लोग ही पी बेट करने वाले है 3-3.5 गंटे तो चुकि सिंगापूर एपोर्ट काफी बड़ा है काफी पॉपुलर है तो ट्राइ करोंगी कि आपके साथ कुछ-कुछ थोड़ा बद शेयर करने का क यह सिंगापूर का एपोर्ट तो आप देखी सकते हैं यहापर जगाजगा पर काफी सारे साइंबोर्ज लगे हूए इंफोर्मेशन के लिए और यहापर देख सकते हैं काफी बड़ी स्क्रीन लगी हुए है तो इस पर जो है फ्लाइट कनेक्शन की इंफोर्मेशन वो कौन से गेट पे वो आप इस स्क्रीन पे देख सकते हैं जैसे हमारी जो नेक्स फ्लाइट है वो पर्त की है तो अभी आप सामने देख सकते हैं पर्त लिखा हुआ है और यह 945 की फ्लाइट है सुबह के और अगर आगे मैं थोड़ा देखू तो जो गेट नंबर है वो इस फ्लाइट है वो एथरी गेट से है तो वह भी आप देख सकते हैं पर लिखावा एवन एट्व एट्री एफ़ोर तो पासवाई एट्री भी ज्यादा नहीं चलना पड़ेगा जैसे मैंने बताया कि अब टाइम है दूसरी फ्लाइट में तो अभी हम जा रहे हैं तो अभी लॉंज से बाहर आ गये हैं और अभी 9 बज गये हैं नो पतार इसके मारे फ्लाइट है तो अभी जाते हैं गेट पर अच्छे एक बात और कि जैसे मैंने बताया ने कि हम लोग आप गेट पर जा रहे हैं तो यह हमारी दूसरी फ्लाइट है जो सिंगरपूर से पर्थ की तरफ जा रही है तो सेकिंड फ्लाइट में आप डारेक्ट बोर्ड नहीं कर सकते माला डारेक्ट नहीं बैठ सकते फ्ल तो अगर आपके दो फ्लाइट के बीच पर टाइम कम है तो आपको उसको अच्छे से मैलेज करने पड़ेगा नहीं तो आप लेट हो जाएंगे पीछे आप देख सकते हैं सेक्योटी चेक हो रहा है तो हमारा सेक्योटी चेक भी हो गया है सिंगरपूर एयरपोर्ट पर बस अब जो है गेट पर ही आगे इधर देखिए तो यहाँ पर काफी सारे गेट बने हुए A1, A2, A3, A4 तो चुकि हमारा गेट नमबर A3 है तो सिंगरपोर से पर्त का वह बनी पास आपको यहां पर दिखाना है और साथ ही में पासपोर्ट भी दिखाना है तो बस डॉकुमेंट वगाद चेक होने के बाद हम लोग फ्लाइट में बैठ गए तो जैसे ही हम फ्लाइट में अपनी सीट पर बैठे तो एरलाइन स्टाफ न यह हमको एक यह कार्ड दिया है जो वाइट और और औरेंज कलर का है इसको इंकमिंग पैसेंजर कार्ड बोलते हैं तो यह जो कार्ड है यह काफी इंपोर्टन कार्ड रहता है तो इस कार्ड के जो हैं दो साइट होती हैं दोनों साइट में कुछ ना कुछ सेक्शन बने वह तो आपको जो सारे section fill करने होते हैं उस्टलिया के अंदर enter करने के लिए जैसे कि इसमें कुछ लिखा हुआ कि आप कोई medicine तो नहीं ला रहे हैं या फिर आपके पास कोई animal product तो नहीं है तो भी कुछ आप ला रहे हैं कुछ मसाले भर भी ला रहे हैं तो वह सब आपको जहांप डिक्लेयर करने पड़ते हैं बिल्कुल ओनेस्ट हो कि आपको जो अपना form fill करना होता है कुछ भी चीज़ छुपानी नहीं होती है अधरा इस काफी जादा penalties लगने की chances रहते हैं फिर बैठे बैठे जो फिर से खाना वगरा आ गया था तो वही सान्मी का kids meal आ गया था उसके जो travel time है वो लगभग 5 घंटे 10 मट बताया है तो देखते देखते जो है पर्स भी आने ही वाला है तो एरपलें से बहार निकले अगर आप पहली बार आ रहे तो बस भीड को फोलो करते रही है फिर ये duty-free shops आ जाएंगी उसके बाद आता है सबसे बहले immigration उसके बाद आएगा बैगेज जहां से आप अपना समान कलेक्ट करेंगे उसके बाद आएगा लास्ट में कस्टम तो फिलाल आवी हम जा रहे immigration के लिए तो जैसी कि आप सामने देख सकते हैं काफी सेरे counters बने में immigration के तो फिलाल मैं भी अपना camera बन करती हूं और मिलती हूं आप से immigration क्लियर करने के बाद तो हमारा immigration चेक भी हो गया है immigration चेक पर ऑफिसर ने passport मांगा था और australian incoming passenger card था वो मांगा था तो दोनों समान है वो सब लेते हैं जिसे चार नंबर की belt है आगे जो दो नंबर की belt है तो यहां पर कई सेरी belt लगी हुई है उस पर जो अले लग इंकमिंग पेसंजर काड जो मतला ओरेंज वाइड का होता है जो मैं आपको फ्लाइट में दिखाया था तो फिलाल आभी मैं आपको मिलती हूं कस्टम क्लियर करने के बाद तो हम लोग फाइनली इस arrival gate से बाहर आ गया है और हमारा जो कस्टम भी क्लियर हो गया है तो कस्टम कि जो हमें मैं इसको इसरे कि फ्लाइत रच करते कि उसको पराऊ ग्री करते हैं कि इस तक पालल शर्च करते हैं और सब चेक करता है तो वही के सब खिरता है तो फॉसम जो प्रोसे के अधि bit शीप में अपर ऐकर रखते है तो उसमे मैं आपको इक टिप देना चाहंगी कि ज जो भी आपने औरनिज काड में मैंशन किया हूँ है, वो सारा समन एक ही बैग में रखेगा, इन स्टीट ओफ पे चार पाइज बैगों में आपने आला अला रख रख है, तो अगर आपने सारा समन आला बैगों में रख तो कस्टम के टाइम पर आपके सारे बैग खोने और इसके बाट प्रोसेस भी बहुत जल्दी हो जाता है, तो यह मैंने सुचा कि आपके सारे शेये कर दूँ, तो अब ही हमारा कस्टम क्लियर हो गया है, पानली अब हम अपने घर जा रहे हैं, तो चलिए मैं इस इंडिया से ऐसला के सब फरकी वीडियो को यहीं एंड करती हुआ है